सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं पेशे से हिंदी और योगा टीचर। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि 2022 में जुलाई, अगस्त, सितंबर आते ही भारतवर्ष में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस या डीम्ड यूनिवर्सिटीज़, कॉलेज या जितनी भी डिस्टेंस लर्निंग से जहाँ पे भी कोर्सेज चलते हैं, वहाँ पे सब जगह कोर्सेज एडमिशन शुरू हो जाते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि हम लोग वर्किंग प्रोफेशनल होते हैं या हाउसवाइफ होती हैं, या ऐसे मन में विचार आता है कि क्यों ना अपनी एजुकेशन को आगे बढ़ाया जाए, या जॉब के साथ-साथ हम सोचते हैं कि कुछ अपनी और अच्छी खासी एजुकेशन बढ़ाया जाए जिससे कि हमें भविष्य में किसी न किसी रूप से हेल्प मिल पाए। परंतु सबसे बड़ी चुनौती हमारे सामने जो आती है वो ये आती है कि भाई देखो, मैं तो जॉब कर रहा हूँ, कर रही हूँ, या मैं तो घर पे हाउसवाइफ हूँ, मेरे पास बच्चे हैं, तो कैसे मैं अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाऊँ? मेरे लिए तो पॉसिबल नहीं है कि कॉलेज जाऊँ, लेक्चर अटेंड करूँ। तो बच्चों और दोस्तों, अगर आपके मन में भी कुछ इसी प्रकार का प्रश्न है और अपनी शिक्षा को आगे बढ़ाना चाहते हैं लेकिन सिर्फ ये सोच के रुक रहे हैं कि कैसे किया जाए, तो आज का वीडियो होने वाला है आपके लिए, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ uttarakhand Open University, एक ऐसी यूनिवर्सिटी जिसके माध्यम से आप घर पे बैठ के घर पे बैठ के वीडियो लेक्चर देख के, घर पे बैठ के किताबों को मंगवा के, घर पे बैठ के उनके जो ऑनलाइन ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है वहाँ पे पढ़ाई पढ़ाई करके आप अपनी एजुकेशन को आगे बढ़ा सकते हैं, अपनी डिग्री ले सकते हैं और आने वाले भविष्य में अपनी डिग्री से संबंधित किसी भी अच्छी खासी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। आज का वीडियो वैसे तो मैं डिटेल में uttarakhand Open University में किस तरीके से एडमिशन लिया जाता है वो बताऊंगी, परंतु आज का जो वीडियो स्पेसिफिक है वो होगा कि यदि अगर आपने योगा कोर्स में एडमिशन लेना है, ठीक है, योगा कोर्स बेसिकली एक प्रैक्टिकल बेस्ड कोर्स होता है, परंतु फिर भी इसे डिस्टेंस लर्निंग में कैसे चलाया जाता है वो आज मैं आपको बताऊंगी कि उत-, uttarakhand Open University किस तरीके से अपने कोर्सेज को दे रही है और किस तरीके से योगा के कोर्सेज को चला रही है। अगर आप भी योगा का कोर्स करना चाहते हैं या कोई भी अन्य कोर्स uttarakhand यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे अच्छी वीडियो टीचिंग और लर्निंग से संबंधित अपने इस चैनल के माध्यम से लाती रहती हूँ। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं दोस्तों अपना आज का वीडियो जो कि स्पेसिफिक है uttarakhand Open University के बारे में। तो सबसे पहली बात तो मैं आपको जानकारी दे दूं इस यूनिवर्सिटी के बारे में, क्योंकि कई बार जब भी हम ओपन या डिस्टेंस की बात करते हैं तो सबसे पहला सवाल जो हमारे दिमाग में आता है वो आता है कि कहीं ये फर्जी तो नहीं है, या इसको करने के बाद मान लीजिए कई बार मेरे पास यूट्यूब पे कमेंट आते हैं बच्चों के कि मैम मैंने uttarakhand Open University से बीए किया है तो क्या मैं एचएनवी गढ़वाल यूनिवर्सिटी का बीएड भर सकती हूँ या भर सकता हूँ। और इसके साथ कई बच्चों के प्रश्न आते हैं कि मैम इसके, इसके यहाँ से जो हम कोर्स करेंगे क्या वो वैलिड होगा, उसको करने के बाद हमको नौकरी मिलेगी या नहीं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये उत्तराखंड की जो ये open university जो ये खुली है ये कोई फर्जी यूनिवर्सिटी नहीं है। ये यूनिवर्सिटी एक स्पेशल एक्ट के तहत खोली गई थी उत्तराखंड में, जिसका कि नाम है Uttarakhand assembly legislative assembly act, ठीक है। ये 2005 में स्टार्ट किया गया था और 31 अक्टूबर के आसपास 2005 में से फुली इम्प्लीमेंट किया गया जब ये यूनिवर्सिटी खोली गई। तो ये तब से लेकर और आज तक ये यूनिवर्सिटी बहुत अच्छे से चल रही है। यहाँ पे UG, PG, PhD, diploma, degree, professional बहुत सारे कोर्सेज चलते हैं जो कि लोग घर बैठे आराम से से करते हैं और उसके बाद अपने किसी भी कारण जहाँ पे भी वो अपने इस डिग्री या डिप्लोमा को दिखाना चाहते हैं उसके बेसिस पे अपना प्रमोशन लेते हैं, अपनी जॉब को आगे बढ़ाते हैं और बहुत सारी चीज़ें जो भी पॉसिबल हो पाती है, ठीक है। तो अगर आपने यहाँ से कोई भी कोर्स करना है इस यूनिवर्सिटी से, तो देखिए आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो देखिए आपने जो विजिट करनी है इस वेबसाइट को विजिट करना है। वेबसाइट का नाम है U O U dot A C dot in, ये वेबसाइट है, इसी पे जाके आपने विजिट करना है। उसके बाद आप देख लीजिए कि आपने किस कोर्स में एडमिशन लेना है। तो कोर्स की अगर मैं बात करूं तो ये कोर्स चला, यहाँ पे प्रोग्राम में जाएंगे आप और यहाँ पे ये सारे कोर्सेज हैं, ठीक है। तो कोर्स में एडमिशन लेने से पहले बच्चों के मन में प्रश्न आता है कि भाई अगर मैंने एडमिशन तो ले लिया लेकिन मेरी पढ़ाई किस तरीके से होगी। तो देखिए आपको बता दूं कि जो उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय है यहाँ पे पढ़ाई तीन चार तरीकों से होती है। और जो डिस्टेंस लर्निंग के कोर्सेज होती है उसमें क्या होते हैं कि इस कॉलेज वाले जो यूनिवर्सिटी वाले होते हैं वो घर पे बुक भेज देते हैं, बच्चों को सेल्फ स्टडी करनी होती है, असाइनमेंट बनाने होते हैं और पेपर देना जान, जाने जाना होता है। लेकिन उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में ऐसा नहीं है, इनके पास इन्होंने बहुत सारे विकल्प किए हैं बच्चों के लिए जिससे कि उनकी पढ़ाई अच्छे से हो पाए। सबसे पहला विकल्प तो यही है कि हर जगह स्टडी सेंटर है। मान लीजिए कि हालांकि इसका जो हेड सेंटर है वो है हल्द्वानी में, लेकिन अगर आप रहते हैं रुड़की या देहरादून में तो आप ये सोचेंगे कि क्या मुझे हल्द्वानी जाके पढ़ाई करनी पड़ेगी, तो इसका जवाब है नहीं। आपको क्या करना पड़ेगा, आपके आसपास जो कि uttarakhand open university का स्टडी सेंटर होगा वहां पे जाके आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। दूसरा ये क्या करते हैं कि जितनी भी बुक्स वगैरह होती है वो बच्चे को घर पे भेज देते हैं और बच्चे सेल्फ स्टडी करते हैं। तीसरी और सबसे अच्छी चीज़ इन्होंने जो की है वो है ई लर्निंग प्लेटफॉर्म। देखिए यहाँ पे आप जब होम पेज पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा gallery, e learning, video gallery, online application. तो ई लर्निंग का मतलब ये होता है कि कई बार ऐसा होता है कि जैसे जो लेक्चरर होते हैं वो अपने वीडियो, अब जो कॉलेज में पढ़ाने वाले जो प्रोफेसर इत्यादि होते हैं, अगर वो अपने ई लर्निंग के माध्यम से अपने लेक्चर देना चाहे और कोई बच्चा अगर उसको ज्वाइन करना चाहे तो वो भी फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है। तो यानी कि वर्चुअल क्लासेस आपकी चलती है। जैसे कि मान लीजिए कि मैं आपकी टीचर हूँ और आप बैठे हैं रुड़की में, तो मैं आपको वर्चुअल ई लर्निंग के थ्रू आपके लेक्चर्स आपको दे सकती हूँ। तो ये बच्चा और टीचर के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर वो कुछ सपोर्ट टीचर से लेना चाहे। इसके साथ साथ uttarakhand open university ने क्या किया है कि मान लीजिए कि कुछ टीचर्स ने अपने क्या किए हैं कि वीडियो रिकॉर्ड करके, वीडियो लेक्चर्स रिकॉर्ड करके इस वेबसाइट पे डालें। तो जैसे मान लीजिए कि मैं कॉमर्स की स्टूडेंट हूँ, मेरे को कोई अकाउंट्स का कुछ डेबिट क्रेडिट नहीं समझ में आ रहा है, तो क्या मैं अगर ई लर्निंग के थ्रू नहीं समझ पा रही हूँ, स्टडी सेंटर पे नहीं समझ पा रही हूँ, तो क्या कोई वीडियो है जहाँ से मैं समझ पा समझ सकूँ इसे? तो इसका जवाब है जी हाँ। uttarakhand Open University ने क्या किया है, वीडियो गैलरी नाम का देखिए ये ऑप्शन लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे जाके आप अपने रिलेटेड वीडियो सब्जेक्ट के ढूंढ सकते हैं और देख सकते हैं अगर आपके लेक्चरर्स ने कोई भी लेक्चर्स दिया है, ठीक है। तो ये फैसिलिटी भी यहाँ पे है बच्चों कि आपको वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाते हैं। इसके अलावा मैंने देखा है कि कुछ बच्चों ने या कुछ टीचर्स ने अपने नोट्स भी यहाँ पे डाले हैं, जैसे कि नोट्स वगैरह अगर आपको मिल जाते हैं अपने सब्जेक्ट से, सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो वो भी आपको हेल्प करती है आपकी स्टडी में। तो देखो दोस्तों, ये सबसे अच्छी बात है उत-, uttarakhand Open University से कि बुक्स के अलावा आपको इतने चार ऑप्शन मिलते हैं, ई लर्निंग के, वीडियो गैलरी के और आपको नोट्स के ऑप्शन मिलते हैं अपनी स्टडी करने के लिए, ठीक है। अब ये तो बात हो गई स्टडीज की। अब बात करते हैं कि अगर एडमिशन लेना है तो क्या करना पड़ेगा। तो एडमिशन लेने के लिए ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म पे आप यहाँ पे जाएंगे, ऑनलाइन ही इसके भरे जाते हैं और उससे पहले आप देखेंगे प्रोग्राम पे। तो प्रोग्राम में ये देख लीजिए, यहाँ पे पीएचडी से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट से लेकर ग्रेजुएट से लेकर डिप्लोमा से लेकर सर्टिफिकेट, जो कुछ भी आप करना चाहते हैं सब आप घर पे बैठ के इसे कर सकते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज मैं योगा के कोर्स के बारे में आपको इसमें बताऊंगी कि मान लीजिए मैंने ट्वेल्थ किया है और उसके बाद मैं योगा का कोर्स करना चाहती हूँ, तो कौन सा कोर्स है। तो मैं जाऊंगी यहाँ पे ग्रेजुएट के ऑप्शन में, या जाऊंगी सर्टिफिकेट के ऑप्शन में, या pg diploma, इन तीनों में आपको योगा के कोर्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं जा रही हूँ ग्रेजुएट में, ठीक है। तो ग्रेजुएट, जैसा कि आपको पता है कि ग्रेजुएट के लिए आपको ये बना देगा, मतलब ये इस डिग्री को लेने के बाद आप ग्रेजुएशन माने, ग्रेजुएट माने जाएंगे। तो ठीक है, ये देखिए, ये है आपका bachelor of arts yoga B A seventeen B A Y twenty one, ये आपका कोड है। कितने मंथ्स का कोड है, ये है थर्टी सिक्स मंथ का। रही बात फीस की, तो इसमें जो फीस वगैरह होती है सेमेस्टर वाइज होती है। फीस की अगर मैं बात करूं तो नौ हज़ार के आसपास इसमें मैंने फीस देखी थी हर सेमेस्टर में, किसी में नौ हज़ार, किसी में सात हज़ार, पाँच हज़ार, इस तरीके से अलग-अलग प्रोग्राम की अलग-अलग फीस है, ठीक है। तो ये देखिए, ये आपका कोर्स है, इसमें आप ग्रेजुएट मान, ग्रेजुएशन माने जाएंगे योगा में, थर्टी सिक्स मंथ में आपको करना है, तीन साल का ये आपका कोर्स होगा। उसी तरीके से मान लीजिए अगर आप एमए करना चाहते हो, ठीक है, अगर आप ये नहीं करना चाहते, एमए करना चाहते हो, तो क्या आप एमए कर सकते हो योगा में? जी हाँ, बिल्कुल आप कर सकते हो। ये देखिए M A twenty one master of yoga, ये है ट्वेंटी फोर मंथ का। तो जैसा कि आपको पता है कि कोई भी मास्टर दो साल का होता है, यानी कि चौबीस मंथ का, तो ये आपका ट्वेंटी फोर मंथ्स का ये कोर्सेस होता है और इसमें आपके थ्योरी और प्रैक्टिकल क्लासेस चलते हैं, ठीक है। और एक साल में दो सेमेस्टर होते हैं और फीस वही आपकी नौ हज़ार, बारह हज़ार के आसपास इसमें बताई जाती है, ठीक है। तो अगर फीस की अगर मैं बात करूँ, अगर जैसे ही मैं इस कोर्स पे क्लिक करूंगी तो फीस भी आपको समझ में आ जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं क्लिक करूँ तो मैं इस पर एक बार क्लिक करके आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये है, देखिए आपकी फीस फाइव थाउजेंड टू फिफ्टी है, ये आपकी एमए की है। लेकिन अगर मैं बीए Yoga Course की बात करूँ तो उसमें मेरे ख्याल से नौ हज़ार के आसपास है। तो इसमें पर सेमेस्टर की फीस देखिए, किसी में पाँच हज़ार, किसी में छः हज़ार, फिर से पाँच हज़ार और फिर से छः, छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार के आसपास है। तो ये इस तरीके से आपने अपना प्रोग्राम को आप चेक कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अगर मान लीजिए अगर आपने डिप्लोमा करना है, क्या आपके पास कोई डिप्लोमा वगैरह भी है योगा का? तो योगा का डिप्लोमा भी बिल्कुल है। यहाँ पे देखिए Diploma in yogic science जो कि ट्वेल्व मंथ्स का होता है, एक साल का आपका पीजी डिप्लोमा, पीजी डिप्लोमा नहीं है इसमें, ये Diploma in yogic science है। ये आपका आता है आपका, आ, इसको आप ट्वेल्थ के बाद भी कर सकते हैं। पीजी डिप्लोमा की अगर मैं बात करूं तो उसे केवल आप ग्रेजुएशन के बाद ही कर सकते हैं, ठीक है। ट्वेल्व मंथ का है आपका और इसकी फीस भी देख लेते हैं। ये देखिए फीस है आपकी केवल नौ नौ हज़ार इसकी आपकी फीस है। और ये आपके सब्जेक्ट होंगे introduction of yoga, human anatomy, naturopathy, hatha yoga, five element, practical वगैरह, ठीक है। तो ये देखिए बच्चों, मैंने योगा कोर्स के आपको पूरा ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, ग्रेजुएशन इत्यादि के बारे में बता दिया। अब इसके साथ साथ बच्चों के कई बार प्रश्न होते हैं, जैसे कि अब इसके साथ बच्चों के कई बार प्रश्न होते हैं कि मैम ये बताइए कि योगा का जो कोर्स है उसको करने से फ़ायदा क्या होगा, मैं डिप्लोमा करूं या सर्टिफिकेट करूं या एमए करूं या बीए करूं। तो सबसे पहली बात तो बच्चों, जब भी कोई भी कोर्स या कोई भी, मैं सिर्फ योगा की बात नहीं कर रही हूँ, मैं कोई भी अगर आप कोर्स करें तो हमेशा जो हाईएस्ट डिग्री है ना उसे लेने की कोशिश करिए। मान लीजिए अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो ट्वेल्थ के बाद जो हाईएस्ट डिग्री मानी जाती है वो आपकी आती है ग्रेजुएशन। आप कभी भी डिप्लोमा में ना अटके। अगर मान लीजिए अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो अगर आप सोच रहे हैं कि मैं योगा का कोर्स करूं तो कौन सा करूं, क्या मैं डिप्लोमा करूं या पीजी डिप्लोमा करूं तो या एमए योगा करूं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप हमेशा एमए योगा का कोर्स करें। एमए योगा का कोर्स क्यों करें? देखिए एमए योगा सबसे पहले तो ये अपने आप में सबसे हाईएस्ट डिग्री मानी जाएगी, ठीक है। इसके साथ साथ एमए योगा करने के बाद अब इसे ये भी मान्यता प्राप्त हो गई है कि आप कोई भी जो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट है, यानी कि अगर आप को योगा कोर्स करने के बाद कहीं पे असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं या पीएचडी करना चाहते हैं जेआरएफ को देके, यानी कि एनईटी एग्जाम को देके, तो वो आप तभी कर सकते हैं जब आपने मास्टर किया है, ना कि आपने पीजी डिप्लोमा किया है, ना कि आपने बीए के बाद डिप्लोमा किया है। तो अगर मैं कोर्स की बात करूं तो हमेशा आप बड़ी डिग्री की तरफ जाएं। एमए योगा करेंगे तो आप नेट भी क्वालिफाई कर सकते हैं, जेआरएफ में भी कर सकते हैं, यानी कि स्कॉलरशिप लेके पीएचडी कर सकते हैं। और इसके अतिरिक्त किसी भी जैसे कि केंद्रीय विद्यालय हो गए, जवाहर नवोदय विद्यालय हो गए, वहाँ पे जब भी वैकेंसीज निकलती है तो वो हमेशा यही यही करते हैं कि जिन बच्चों ने मास्टर्स किया है उनको लेना प्रेफर करते हैं, बजाय कि जिन्होंने डिप्लोमा किया है या पीजी डिप्लोमा लेके वो इंटरव्यू देने आए हैं, ठीक है। तो बच्चों ये है सबसे बड़ा आ, आपके सामने डिफरेंस कि अगर आपने कोई भी कोर्स करना है, स्पेशली बात कर रही हूँ मैं यहाँ पे योगा के कोर्स की उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से, तो आप हमेशा एमए योगा में जाएं। एमए योगा नहीं कर रहे हैं, अगर आप ट्वेल्थ की बात कर रहे हैं तो बीए योगा करें। आप किसी भी हालत में डिप्लोमा या pg diploma ऐसे शॉर्ट कोर्सेज को ना करें यदि अगर आप अपना लॉन्ग टर्म में फ्यूचर सोच रहे हैं। pg diploma आप तभी करें जब आप कोई अपना शॉर्ट स्टार्टअप करना चाहें, जैसे कि आप अपना योगा इंस्ट्रक्टर बनना चाहें अपने एरिया में, जिम सेंटर, जिम एरिया में, वेलनेस सेंटर्स में, या जहाँ पे भी केयर सेंटर्स होते हैं, तो वहाँ पे आप pg diploma वालों को पूछा जाता है, ठीक है, क्यों, क्योंकि उनके पास एक साल का रहता है। अब रही बात इस पूरे कोर्स की, तो इस कोर्स में थ्योरी और प्रैक्टिकल क्लासेस होते हैं, ठीक है। थ्योरी और प्रैक्टिकल क्लासेस पूर्ण प्रैक्टिकल जो होते हैं वो यही प्रेफर किए जाते हैं कि आप सेंटर्स में जाके इसे करें। थ्योरी की क्लासेस आप नोट्स इत्यादि वीडियो लेक्चर्स के थ्रू भी आप इसे कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये थी पूरी जानकारी uttarakhand Open University के बारे में, डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम के बारे में आप भी जाके चेक कर सकते हैं। इसमें इसके अतिरिक्त आपके बहुत सारे, जैसे अगर आपने इंजीनियरिंग से भी करनी है, सारी जानकारी इसमें है, स्टडी सेंटर है, और इसके बारे में अगर आप और डिटेल आपने देखनी है तो आप जाके देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा और इस वीडियो के माध्यम से आपकी कहीं ना कहीं आपकी हेल्प हुई होगी। और एक चीज़ मैं और बता दूं कि ये जो uttarakhand Open University वाले हैं, इनका एफएम चैनल भी है, यहाँ पे भी शायद ये लेक्चर्स वगैरह देते हैं। हालांकि मैंने खोल के नहीं देखा है, लेकिन मैं चेक करूँगी तो यहाँ पे भी ये लेक्चर्स इत्यादि देख के बच्चों की हेल्प करते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ बच्चों एक विशेष सूचना मैं आपको देना चाहूँगी कि मैंने अब अपने चैनल पे, अगर आपको मेरे चैनल पे कोई भी क्वेश्चन पूछना है या आप कोई भी वीडियो देखते हैं और आपके मन में कोई कमेंट इत्यादि होता है, तो अगर आपको इमीडिएट रिप्लाई चाहिए तो आप मेरे चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें कि तीन कैटेगरी है, 29, 59 और 89 रुपीज़ में। इसके साथ साथ आप चाहे तो thanks app में भी जाके मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मुझे कमेंट कर सकते हैं और thanks app में पे करके मैं इमीडिएटली अब उन आपके प्रश्न का जवाब दूंगी। जो बच्चे पे कर देते हैं उनके कमेंट्स का मैं जल्दी जवाब दे देती हूँ और अब यही मेरी रहेगी कोशिश कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के जवाब दे पाऊँ, परंतु उसके लिए आपको मेंबरशिप या तो ज्वाइन करनी पड़ेगी या thanks जो वहाँ पे हार्ट बन के आया है वहाँ पे फोर्टी रुपीज़ पे के आप अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हैं और अपने जवाब का जवाब सुन सकते हैं। और मैं एवरी संडे अब लाइव स्ट्रीम आऊँगी, उसमें भी आप सुपर चैट के थ्रू मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं और उसकी जो फीस होगी वो यही होगी बीस तीस रुपये पर क्वेश्चन की, आप पूछ के अपने कोई भी डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो बच्चों बस यही था अपना आज का वीडियो। कोई भी प्रश्न है कमेंट कर लीजिए, कमेंट के लिए जो कमेंट मुझे अच्छा लगेगा और जिस जो जो बच्चे पे करेंगे उनके कमेंट को मैं पहले लेके शॉर्ट्स वीडियो बना के रिप्लाई कर दूंगी। तो बच्चों बस यही था आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ऐसी अन्य जानकारी के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।